नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपको मेरे चैनल में फिर से एक बार। मैं हूं आपकी वही अंजलि। रहते हैं आस पास ही, लेकिन साथ नहीं होते। कुछ लोग मुझसे जलते हैं, बस खाक नहीं होते। जी हाँ, आपने सही सुना, हम आज के डेली राशिफल की बात कर रहे हैं। सबसे पहले आज जिनका बर्थडे है या एनिवर्सरी है, उनको मेरी ओर से ढेर सारी गुड विशेस। तो चलिए अब शुरू करते हैं। जिंदगी आप पर हंसती है जब आप दुखी होते हो, जिंदगी आप पर मुस्कुराती है जब आप खुश होते हो, लेकिन जिंदगी आपको सलाम करती है जब आप दूसरों को खुश करते हो। हमेशा दूसरों के चेहरे पर मुस्कान लाकर देखिए, भगवान भी आप पर नाज करेंगे। जिस व्यक्ति ने अपनी आदतें बदल ली वो कल बदल जाएगा, लेकिन जिसने नहीं बदली उसके साथ कल भी वही होगा जो आज तक होता आया है। आप अपना भविष्य नहीं बदल सकते, पर अपनी आदतों बदल सकते हो, और बदली हुई आदतें आपका भविष्य बदल देंगी। आप भी अपनी बुरी आदतों को छोड़ दें। अगर आप ऐसा करेंगे तो आप जिंदगी में सफलता जरूर हासिल कर पाएंगे। अगर आपके पास जरूरत से ज्यादा है तो उसे उनसे शेयर कीजिए जिन्हें इसकी सबसे ज्यादा जरूरत है।
सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि आज आपके लिए जो है भाग्यशाली रंग यानी कि लकी कलर रहने वाला है ग्रीन, और जो लकी नंबर है वो नंबर दो रहेगा आज का। तो सितारे आपके बारे में आज कहते हैं कि व्यापारियों के लिए आज का दिन इम्पोर्टेंट रहेगा। अपने काम से रिलेटेड बड़े फैसले लेने के लिए आप बहुत ही सक्षम रहेंगे। अगर आप पारिवारिक व्यवसाय कर रहे हैं तो उसे और आगे बढ़ाने का आपको अवसर मिल सकता है। आप ज़रूर प्रयास कीजिए, सफलता मिल सकती है। धातु संबंधित काम करने वालों के लिए भी अभी परिस्थितियां कठिन हैं, लेकिन पॉजिटिव बदलाव ज़रूर देख पाएंगे आप। व्यापारियों के लिए समय इंपॉर्टेंट तो रहेगा, साथ ही में बहुत ही बढ़िया भी कहा जा सकता है। खरीदारी में बढ़ोतरी हो सकती है, आपकी जो इनकम है वो पहले से ज़्यादा दुगनी हो सकती है, इसलिए व्यापारियों को कोई भी चिंता करने की कोई ज़रूरत नहीं है। जो लोग सोने का काम या चांदी का काम करते हैं उनके लिए जो समय है वो ठीक होता नजर आएगा। अगर पहले काम धीमी गति से चल रहा था तो अब वो तेज़ी पकड़ेगा, यानी कि आपके जो कार्य हैं सोने चांदी से रिलेटेड उसमें जो है पहले से ज़्यादा अच्छी तब्दीली आएगी, आपको अच्छी इनकम हो सकती है। आज आपका ज़्यादातर समय बाहरी कामों में स्पेंड होगा, मार्केटिंग करते नजर आएंगे आप। स्टूडेंट्स को भी अपने कंपटीशन से रिलेटेड कार्य में सफलता मिल सकती है। जो स्टूडेंट्स हैं वो साथ पढ़ाई के साथ साथ जॉब करने का विचार भी बना सकते हैं, जो कि बहुत अच्छा कदम रहेगा। इससे जो है आपका सेल्फ कॉन्फिडेंस तो बढ़ेगा ही, साथ में आपसे जो है आपके पेरेंट्स ज़्यादा खुश होंगे। आपकी व्यवस्थित कार्य प्रणाली और दिनचर्या आपको मानसिक और शारीरिक रूप से स्वस्थ एवं ऊर्जावान बनाकर रखेगी।
अपरिचित या नेगेटिव प्रवृत्ति के लोगों से दूरी बनाकर रखिएगा, क्योंकि उनकी वजह से आपको धन से रिलेटेड नुकसान भी हो सकता है। इस समय ज़्यादा आत्मविश्वास की स्थिति भी आपके बनते बनाए कामों को बिगाड़ सकती है। कोई भी काम करने से पहले उस पर ज़रा विचार विमर्श ज़रूर कर लीजिए तो ज़्यादा बेहतर नतीजे देखने को मिल सकते हैं। साथ ही में आज ग्रहों की स्थितियाँ ये भी कहती हैं कि परिवार के साथ कई लोगों का वाद विवाद बढ़ भी सकता है, ऐसी आशंकाएँ बन रही हैं। अपनी बात को रखते वक्त शांति और ठंडे दिमाग से ज़रा बात करें। पहले तो ठंडे दिमाग से बात सुने, फिर ठंडे दिमाग से बात कीजिएगा भी। भूतकाल में घटी घटनाओं को बार बार दोहराने से उनका हल नहीं मिलने वाला है, लेकिन उन घटनाओं से जुड़ा दुख जो है उसको कम करने के लिए किया गया जो प्रयास है आपको काफ़ी हद तक मानसिक शांति, सुकून दे सकता है। नेगेटिव लोगों के सामने खुद को साबित करने की कोशिश ना करें, इसलिए उनसे दूरी बनाकर रखें तो ही ज़्यादा बेटर रहेगा आपके लिए। ऑफिस में भी आपका जो है मान सम्मान बढ़ सकता है। साथ ही में अगर कोई प्रॉपर्टी संबंधी पारिवारिक मामला चल रहा है तो उसे बहुत ही आसानी से हल किया जा सकता है। बस आपको चिंता करने की कोई ज़रूरत नहीं है ज़्यादा। अपने ऊपर बर्डन मत लीजिएगा, पॉजिटिव तरीके से इस पर कार्य करें तो बहुत अच्छे नतीजे मिल सकते हैं आपको। अपनी प्लानिंग्स को क्रियान्वित करने के लिए भी आज का दिन बहुत ही बढ़िया है। अगर आप कुछ करना चाहते हैं तो कर दीजिए, रुकिएगा मत अब। लेकिन बहुत ही ज़्यादा भावुकता हावी मत होने दीजिएगा। ना ही किसी से ज़्यादा उम्मीदें रखें, अपना काम खुद कीजिए, दूसरों पर निर्भर रहेंगे तो नुकसान हो सकता है। इस समय बाहर की गतिविधियों में अपना समय फिजूल ना करके अपने व्यक्तिगत कार्यों में ही ध्यान लगाइएगा। चलिए अब आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं आज के बिजनेस और करियर के बारे में। तो बिजनेस और करियर कहता है कि कार्यक्षेत्र में सहयोगियों के साथ जो व्यवहार है उसको करते समय अपने क्रोध और जल्दबाजी जैसे स्वभाव पर आपको रोक लगानी पड़ेगी, क्योंकि संबंध खराब होने के आसार नजर आ रहे हैं, जिसका असर आपकी आपके जो है काम पर, आपकी इमेज पर, मान सम्मान पर भी बढ़ सकता है। नौकरी में भी ऑफिस का माहौल सामान्य ही बना रहेगा, ज़्यादा कुछ तब्दीली आपको नज़र नहीं आने वाली है। इसी के साथ ही आज सितारे बहते हैं कि नौकरी करने वाले लोगों को अपने करियर के प्रति जागरूक रहकर फैसले लेने होंगे। कार्यक्षेत्र में अचानक से ही आपका कोई कार्य बनने से आपको राहत मिल सकती है, लेकिन अपनी प्लानिंग्स को किसी के सामने जाहिर मत होने दीजिएगा, गुप्त रखिएगा। जैसे आप अपना पैसा गुप्त रखते हैं तिजोरियों में, बैंक्स वगैरह में, और किसी को नहीं बताते, इसलिए अपनी प्लानिंग्स को भी गुप्त रखिएगा, नहीं तो आपके कामों में रुकावट आ सकती है, किसी की नज़र भी लग सकती है। पारिवारिक व्यवसाय में विशेष रूप से सफलता मिलने के योग बनेंगे। विदेश में व्यापार करने का मौका भी आप में से कुछ लोगों को मिल सकता है, जो आगे चलकर आपको और भी ज़्यादा फायदेमंद साबित हो सकता है। इसलिए आपको जो है विदेश में जो कॉन्टैक्ट्स हैं वो लगातार बनाकर रखने चाहिए, और अगर आपके पहले से कॉन्टैक्ट हैं तो उनमें आपको मजबूती लानी चाहिए। अब ये कैसे करना है ये आप पर डिपेंड करता है।
तो चलिए आगे बढ़ते और बात करते हैं आज के लव लाइफ की ओर। लव लाइफ आपके बारे में कहती है कि पति पत्नी के बीच अहम का टकराव रहेगा और किसी विपरीत लिंगी व्यक्ति की वजह से घर में परेशानी भी हो सकती है और आपका लड़ाई झगड़ा भी हो सकता है, तो ज़रा ध्यान रखें। पति पत्नी एक दूसरे के साथ अगर योग्य तरी योग्य साथ देंगे, तरी, अच्छे तरीके से रहेंगे तो कोई भी दिक्कत नहीं आएगी, बस आपको एक दूसरे पर विश्वास करना है। पार्टनर में चल रहे झगड़े का असर बच्चों पर मत होने दीजिएगा। आज वैवाहिक संबंध जो हैं कई लोगों के बहुत ही बढ़िया नजर आएंगे, यानी कि आगे बढ़ते हुए नजर आने वाले हैं पहले से ज़्यादा। अविवाहितों के लिए कोई अच्छा सा रिश्ता आ सकता है और जल्दी ही आप शादीशुदा ज़िंदगी में तब्दील कर सकते हैं अपने रिश्ते को। इसी के साथ ही सितारे ये भी कहते हैं कि पति पत्नी एक दूसरे के साथ अगर आप ज़्यादा टाइम स्पेंड करते हैं तो उससे आपका जो आपसी सामंजस्य है वो बढ़िया बनता नजर आएगा। अब अंत में बात कर लेते हैं हेल्थ के बारे में। हेल्थ कहती है कि आज आपका जो स्वास्थ्य है, काम का बोझ ज़्यादा रहेगा, थकान बनी रहेगी, तनाव रहेगा। अपने काम को दूसरों के साथ बांटने से आप मानसिक रूप से सुकून महसूस करेंगे, इसलिए आज आपको काम बांटना चाहिए। बच्चों को अपच की तकलीफ हो सकती है, उनका ध्यान रखना होगा। बाहर की चीज़ें मत खाने दीजिए। पेट से रिलेटेड कई लोगों को तकलीफ भी हो सकती है, एलर्जी हो सकती है, स्किन से रिलेटेड दिक्कत आ सकती है। साफ सफाई का ध्यान रखिए और पॉल्यूशन से अपना बचाव जितना हो सके उतना करके रखिएगा। चलिए अंत में बात करते हैं आज के विशेष उपाय के बारे में। तो आपके लिए विशेष उपाय ये रहेगा कि आज आपको जो है घर से जब आप निकलें तो आपको राइट यानी कि दाहिना जो पाँव है वो पहले आगे बढ़ा कर रखना चाहिए, यानी घर से पहला जो है कदम आगे रखें तो दाहिना रखें। इसी के साथ ही अगर आप जो है चंदन की माला से आप अपने इष्ट देव के मंत्रों का जाप करते हैं तो विशेष फ़ायदा होगा। साथ ही में आप दोनों टाइम की जो है पूजा है सुबह और शाम की, वो ज़रूर कीजिएगा। तो दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलिएगा। धन्यवाद।